दोस्तों, ISRO Indian Space Research Organisation ISRO के तरफ से एलपीएससी का एग्जाम हुआ था। इसका जो एडवर्टाइजमेंट 2019 में निकल के आया था। एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है LPSC zero three two thousand nineteen and LPSC zero four two thousand nineteen. ये जो वैकेंसी निकल के आया था उसका एग्जाम प्रोसेस कंप्लीट हो चुका था दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं इसका फाइनल रिजल्ट आ चुका है, मेरिट लिस्ट आ चुका है, कितने लोगों सिलेक्शन हुए हैं उनका नाम आ चुका है। अगर आप लोग एलपीएससी का एग्जाम दिया था या आप, आप लोग आगे इसरो का कोई भी एग्जाम देने वाले हो तो इस वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हो दोस्तों। मैं आप लोग के लिए यहाँ पे कुछ एग्जाम अपडेट के साथ-साथ इसका रिजल्ट भी बताने वाला हूँ। वीडियो अच्छा लगेगा लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों इसका ऑफिशियल लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूं। अगर आप लोग तैयारी कर रहे हो इसरो का टेक्निकल असिस्टेंट या टेक्नीशियन, तो आप लोग के लिए प्रीवियस ईयर PAPER के साथ आंसर की बना दिया हूं। आंसर की मिल जाएगा। सेट लगभग 2012 तक यहाँ पे एग्जाम PAPER है। उसके साथ आप लोग तैयारी कर रहे हो, डिप्लोमा स्टूडेंट हो या आईटीआई स्टूडेंट हो और आप लोग को Practice Set चाहिए, Test Series चाहिए, हमारे एप्लीकेशन के द्वारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन है, यहाँ पे Test Series बना हुआ है। आप लोग अगर तैयारी कर रहे हो कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए जरूर से जरूर Test Series में एनरोल हो सकते हो। और WhatsApp नंबर दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, कोई भी, आ, रि-, आ, अपडेट चाहिए आप लोग को WhatsApp में मैसेज कर सकते हो। साथ ही साथ कोई भी क्वेरी है आप लोग को और एग्जाम के रिगार्डिंग तो आप लोग कमेंट कर सकते हो। चलिए दोस्तों, ये है दोस्तों एलपीएससी का ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो एक नोटिस जारी किया है, selected panel for technical assistant mechanical and electronics is published. यहाँ पे click here to view details, अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे ये पैनल निकल के आ जाएगा। आप लोगों का काम ये है दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, मैं आप लोग को बता रहा हूँ, टेक्निकल असिस्टेंट मैकेनिकल और टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रॉनिक्स, ये दोनों का रिजल्ट निकला है। पोस्ट कोड आप लोग देख सकते हो 721 एंड 723, 722 एंड 724, दो एडवर्टाइजमेंट रखा गया है, एलपीएससी जीरो टू टू थाउजेंड नाइनटीन और यहाँ पे जीरो फोर टू थाउजेंड नाइनटीन, दो एडवर्टाइजमेंट का मिला के ये रिजल्ट निकला है। और एग्जाम भी हुआ था दोस्तों, ये दो एग्जाम को मिला के, दो एडवर्टाइजमेंट को मिला के एग्जाम भी हुआ था। चलिए दोस्तों मैं आप लोग दिखा देता हूँ रिजल्ट। इसको अगर क्लिक कर रहे हो व्यू में आप लोग रिजल्ट भी देख सकते हो। यहाँ पे टेक्निकल असिस्टेंट मैकेनिकल का देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे सिलेक्टेड पैनल ऑन रिजर्व का और वेटिंग लिस्ट भी रखा गया है।
आगे हो सकता है रिक्रूटमेंट नहीं होगा तो वेटिंग लिस्ट वालों को क्लियर किया जाएगा और वेटिंग लिस्ट का एक डेट दिया जाता है। तो आप लोग का नीचे जा रहे हो तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो पैनल वैलिड अप टू 28 अप्रैल 2022। तो दोस्तों 2022 अप्रैल 28 तक अगर कभी भी उनको रिक्वायरमेंट चाहिए तो ये वेटिंग लिस्ट कैंडिडेट को क्लियर करवा देंगे। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो अनरिजर्व में टोटल आठ पोस्ट सिलेक्शन हुआ है और वेटिंग लिस्ट जो है आठ नंबर सात नंबर वेटिंग लिस्ट रखा गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ओबीसी पैनल में चार लोग सिलेक्शन हुए हैं और जो ओबीसी पैनल में वेट लिस्ट है वो आठ लोगों को रखा है। उसके बाद OBC PWD PWD physical handicapped वालों के लिए सिलेक्शन रखा है एक पोस्ट और यहाँ पे एससी पैनल में मेरिट लिस्ट में दो दो सिलेक्शन हुआ है और उसमें आप लोग के लिए वेटिंग लिस्ट भी दो लोग को रखा गया है। ईडब्ल्यूएस पैनल में दोस्तों देख सकते हो एक लोगों का सिलेक्शन हुआ है, तीन लोगों का वेटिंग लिस्ट रखा है। यह है दोस्तों मैकेनिकल स्टूडेंट। अगर आप सिलेक्शन हो रखे हो तो आप लोग जरूर WhatsApp में कमेंट करिए दोस्तों, मैं आप लोग के साथ एक लाइव इंटरव्यू करना चाहूंगा अगर आप लोग सहमत हो। यहाँ पे थोड़े जो लोग अभी पढ़ाई कर रहे हैं उन लोगों के लिए थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा। अगर आप लोग चाहते हो तो अगर सिलेक्शन हुए हैं तो ज़रूर मैसेज करना WhatsApp में। यह है दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक्स का है। इलेक्ट्रॉनिक्स में भी आप लोग मेरिट लिस्ट देख सकते हो, वेटिंग लिस्ट देख सकते हो। अगर कोई भी बंदा मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल से सिलेक्शन हो रखा है तो ज़रूर WhatsApp करिए दोस्तों। आप लोग के साथ थोड़ा लाइव हम आएंगे, थोड़ा आप लोग को हम चैनल में पब्लिश कराएंगे। चलिए दोस्तों यही था पूरा डिटेल्स। और यहाँ पे सभी लोगों का कमेंट आता है कि सर कब तक एग्जाम होगा इसरो का, दूसरा जितना भी URSSC है, यहाँ पे सैक है और यहाँ पे HSFC है, VSSC है, बहुत सारा एग्जाम होने वाला है, कब तक होगा। दोस्तों यहाँ पे आप सबको पता होगा सिचुएशन अभी थोड़ा ठीक नहीं है, माहौल थोड़ा ठीक नहीं है। जब तक माहौल ठीक नहीं हो जाता तब तक एग्जाम का उम्मीद भी मत रखो, पर मतलब आप डाइवर्ट मत हो जाइए। टाइम बचा है, आप लोग को रिवीजन करने का टाइम बचा है। आप अगर अभी मैथमेटिक्स नहीं पढ़ते होंगे, अभी थोड़ा मैथमेटिक्स में ध्यान दीजिए। नॉन टेक्निकल जिसका नहीं होता है नॉन टेक्निकल में ध्यान दीजिए, रिवीजन करिए, पर डाइवर्ट मत हो जाइए। चार साल में पढ़ाई जितना किया है अभी का सिचुएशन में अगर आप थोड़ा उसको मतलब टेढ़ा कर दोगी, देखोगी नहीं तो आप सब खा जाओगी और आगे जाके आपकी जब एग्जाम होगा तब सोचो सोचोगे कि यार मैं तो बहुत दिन से पढ़ा नहीं। तो जल्दी से जल्दी थोड़ा अच्छा से रिवीजन करिए, बहुत कम टाइम बचा है अभी एग्जाम को, तो आप लोग थोड़ा रेडी होके रहिए दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे ये पेंडेमिक थोड़ा कम जब तक होगा एग्जाम होने का चांसेस रहेगा, क्योंकि यहाँ पे एग्जाम सेंटर सब सिलेक्शन कर दिया है और ऑल इंडिया एग्जाम होने वाला है। ऑल इंडिया सेंटर में आप लोग का एग्जाम होगा और वो भी ऑनलाइन होगा दोस्तों, तो रेडी रहिए। चलिए मिलते हैं, बाय बाय, जय हिंद।